नमस्कार दोस्तों, अब मुझे लगता है कि आप सब अच्छे होंगे, अपनी जो तैयारी है वो बेहतर तरीके से लेकर चल रहे होंगे। लेकिन विद्यार्थी के जीवन में संघर्ष की एक गाथा जब लिखी जाती है तो बड़ा लंबा संघर्ष करना होता है। कभी आयोग की मंशा के कारण, कभी विद्यार्थी के अपने खुद के कारणों से देखेगा। अभी हाल ही में आरओ के एग्ज़ाम की गतिविधि के बारे में आपको जानकारी मिली चुकी होगी कि आरओ का एग्ज़ाम जो है इस समय अब दो एक डेट में होने की संभावना तय ही हो चुकी है, जो कि 22 तारीख और 23 तारीख को होगा। ऊपर से तीन शिफ्टों में एग्ज़ाम के साथ वहाँ पर जीएस का हिंदी का पेपर एक साथ होगा, ये बड़ी समस्या होना। साथ में अब PCS का एग्ज़ाम जहाँ मात्र थर्टी फोर्टी डे के अराउंड बचे हों प्रीलिम्स एग्ज़ाम के लिए, उस समय एग्ज़ाम की प्रवृत्ति में चेंज करना, एग्ज़ाम के पैटर्न को चेंज करना या एग्ज़ाम में आने वाली जो गतिविधियाँ हैं उनको कहीं ना कहीं रिफॉर्म करने के लिए जब आयोग जब कदम बढ़ाता है तो सबसे ज़्यादा नुकसान जो हानि है वो विद्यार्थी को झेलनी पड़ती है। इसी क्रम में आयोग ने एक बहुत बड़ा बदलाव करने की भूमिका में आयोग आगे बढ़ रहा है, जहां पर PCS prelims का एग्ज़ाम जो है एक दिन में होता था, अब उसको दो दिन में करने की एक प्रकार से कह सकते हैं जो कवायद है वो लगातार आगे चल रही है। क्या वजह है जानने का प्रयास करते हैं। एग्ज़ाम डेट में क्या चेंजिंग हो रहा है ये जानने का प्रयास करते हैं। VACANCY लगभग कहा जाए तो उनको रोके हुए हैं, यानी एक प्रकार से जितनी VACANCY अधिसूचित या अधिसूचना जारी मिल चुकी है उनको किया जाए तो लगभग 800 प्लस VACANCY होने की संभावना है, लेकिन अभी आयोग उसको भी कहीं ना कहीं स्पष्ट तरीके की दरमियान नहीं करना चाह रहा है। बड़ा गंभीर विषय जब बन जाता है कि विद्यार्थी अपने कर्मों की जो आहुति अपने युद्ध क्षेत्र में लगाने का प्रयास करता है और फिर आने वाली जो अड़चनों को कहीं ना कहीं तोड़कर आगे सफलता की गीत लिखना चाहता है, उस समय बहुत सारी रुकावटें आपके सामने आती हैं। दुख का विषय ये नहीं है कि एग्ज़ाम दो दिन में हो रहा है, दुख का विषय ये है कि इसकी जो प्रवृत्ति है उसमें कितना घोटाला है, कितनी गतिविधि है, जितनी अन्य कार्रवाई होगी, ये एक इसमें स्पष्टता कितनी होगी, पारदर्शिता कितनी होगी, ये बड़ा गंभीर सवाल बन जाते हैं। क्या आप दो दिन के पेपर में नॉर्मलाइजेशन कैसे करेंगे? उसमें बहुत सारी ऐसी गतिविधि, यानी जो बच्चे सी सेट को लेकर बिल्कुल ये थे आराम से पास कर लेंगे, सी सेट सबको ले डूबेगा इस समय, क्योंकि सी सेट भी में भी स्केलिंग के नॉर्मलाइजेशन के माध्यम से बड़ा नुकसान आपको देखने को मिलेगा। चर्चा कर लेते हैं क्या लेटर है, क्या कहानी है इसके बारे में। अगर आप देखेंगे तो इसे हाल ही में एक लेटर आपके सामने यहाँ दिखाई दे रहा है और ये लेटर वास्तविक रूप से हंड्रेड परसेंट सही है। तो पहली बात तो ये है कि लेटर सही है तो आयोग ने अभी देखा जाए तेरह तारीख को सभी जितने जिलाधिकारी हैं एक स्पीड पोस्ट के माध्यम से एक लेटर को भेजा। देखा क्या लेटर है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग समस्त जिलाधिकारी उत्तर प्रदेश के अंतर्गत देखा जाए। क्या मैटर है कि 2024 में जो प्रीलिम्स परीक्षा हो रही है इसमें परीक्षा केंद्रों के संबंध में उपलब्ध कराए जाने के संबंध में जानकारी प्राप्त करना। लेटर ये है कि उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत कराने का निर्देश हुआ है कि प्रश्नगत परीक्षा का आयोजन दिनांक 27 अक्टूबर 2024 को कराए जाने हेतु परीक्षा केंद्रों से सहमति मांगी गई थी, किंतु अवस्थाओं की संख्या के दृष्टिगत रखते हुए यहाँ पर केंद्रों की सहमति प्राप्त न होने के कारण ये परीक्षा अब यहाँ पर 26 अक्टूबर 2024 को साढ़े नौ से लेकर साढ़े ग्यारह के बीच में और ढाई से लेकर साढ़े चार के बीच में और 27 अक्टूबर 2024 को साढ़े नौ से लेकर साढ़े ग्यारह के बीच में और अपराह्न ढाई से लेकर साढ़े बीच के दो दिवस में कराई जानी है। देखिए, अच्छा यानी स्पष्ट आयोग ये मान चुका है कि एग्जाम हम दो दिन में ही कराएंगे। यानी अब एग्जाम जो है यहाँ पर 26 अक्टूबर को और यहाँ पर 27 अक्टूबर को दो डेटों में निर्धारित किया गया है, साढ़े नौ से लेकर साढ़े ग्यारह के बीच में, और यहाँ पर कह सकते हैं दूसरा जो है साढ़े चार, ढाई से लेकर साढ़े चार के बीच में। एग्जाम पैटर्न सब सेम है, लेकिन डिपेंड करता है कि एग्जाम की प्रवृत्ति अब किस प्रकार की होगी। ये भी दो डेट में, यानी कह सकते हैं साढ़े नौ से लेकर साढ़े ग्यारह के बीच में, और इस दूसरा जो पेपर है ये भी आपका साढ़े चार से लेकर ढाई से लेकर साढ़े चार के बीच में। तो यानी जहां पहला पेपर जीएस का है, दूसरा सी सेट का है। आगे लिखा गया है कि यहाँ पर प्रश्नगत परीक्षा के यहाँ पर जनपद से संबंधित जिन विद्यालयों में शासनादेश उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस के सापेक्ष में मानक के अनुरूप यहाँ पर सत्ताईस दस को यहाँ पर हम लोगों ने एक उपलब्ध कराई गई थी, उन्हीं विद्यालयों से 26 तारीख की सूचना भी उपलब्ध करा ली जाए, जिससे कि 26 और 27 तारीख को अब दो दिन में एग्जाम हो जाए। कौन सा प्रीलिम्स का जो हमारा अभी 2024 का होने वाला है। अब सवाल ये बन जाते हैं कि सम विद्यार्थी करे तो करे क्या, देखेगा उसके पास एक सिर्फ एक ही रास्ता है, पढ़ सकता है या कहीं ना कहीं मूवमेंट कर सकता है। अब अंतिम समय मूवमेंट करेगा तो पढ़ाई चली जाएगी, और पढ़ाई नहीं पढ़ाई करेगा तो उसका आधार क्या होगा, मूवमेंट करने फिर पढ़ाई करने से फायदा क्या होगा। तो मेरा मानना यह है कि ये बड़ा चेंजिंग हो रहा है आयोग के बारे में, और जिसका एक तात्पर्य ये निकल के आता है कि अंतिम तोड़ तोड़ा जाए तो यहाँ पर अब दो दिनों में 26 तारीख और 27 तारीख में एग्जाम आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अब चुनौती ये बन जाती है कि सर हमारी तैयारी का जो आधार है वो क्या होना चाहिए। तो मैं आपके सामने यहाँ पर आपके सामने आज शाम को 9 बजे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास लेके आ रहा हूँ, और लगभग इस क्लास में आप ये देख पाएंगे कि हमें लास्ट क्रैक करने के लिए दो से तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं। जैसे करंट अफेयर एक ऐसा वेटेज है जहां पर 30 से 35-40 क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेंगे। करंट अफेयर का अंतिम आयाम क्या हो, पढ़ना कैसे, हमारे साथ कैसे फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा पीवाईक्यू जो है क्यों इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर से 30 से 35 क्वेश्चन निकल के आएंगे, वो किस लिए इंपॉर्टेंट है उसके बारे में आप कैसे कर सकते हैं। रिवीजन कैसे करें, जो आपने कोर एरिया रेडी किया उसका रिवीजन कैसे करें, और टेस्ट सीरीज ये एक प्रकार से कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज लगभग नौ साढ़े नौ बजे के अराउंड हम लगभग इस सेशन को करेंगे और ये एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाएगा, तो इसके लिए ज़रूर जुड़िएगा आप लोग। दूसरी बात ये निकल के आती है कि एग्जाम क्रैक करने के लिए अब आपके पास दो ही रास्ते बचे हैं। एक रास्ता यह है कि दवा के रिवीजन किया जाए, और रिवीजन ही इस समय अब क्या है, रामबाण है। और दूसरा क्या है, एक प्रकार से कह सकते हैं प्रैक्टिस की जाए, क्योंकि आपके हाथ में सिर्फ पढ़ाई करना है, आपके हाथ में क्या चेंज हो रहा है क्या नहीं हो रहा है ये आपके हाथ में नहीं है। हाँ, वास्तविक रूप से जो चेंजिंग हो रहा है विद्यार्थियों के पक्ष विपक्ष में दोनों को हानि लाभ होने की संभावना है। किसको लाभ होगा किसको लाभ नहीं होगा ये गतिविधि मैं पूरी विस्तार पूर्वक एक, एक वीडियो में बताऊंगा। रिवीजन किसका करें तो रिवीजन के पीछे एक रास्ता तो ये है, आप जितना भी कोर एरिया है उसको छोड़ना नहीं देखेगा। कोर एरिया का मतलब ये रहा कि जैसे पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी है, ये जितने भी एरिया हैं, सब्जेक्ट हैं, वो ऐसे टॉपिक जो वहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
दूसरा एरिया यह है करंट अफेयर का एक ऐसा सेगमेंट दिखेगा, इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। करंट अफेयर का मतलब ये रहा कि आपके एग्जाम में करंट अफेयर का बहुत महत्वपूर्ण वेटेज रहता है। कुल मिला के मैं कह सकता हूँ कि ये लगभग 30 से 35 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे प्रीलिम्स एग्जाम में। तो इसको तो एक साल के करंट अफेयर को हिस्टोरिकल है या कोई इकोनॉमिकल है, पॉलिटिकल है, राष्ट्रीय है, अंतर्राष्ट्रीय है, खेल कूद है, नियुक्ति है, सम्मेलन है, समारोह है, उसको एक प्रॉपर वे में टॉपिक वाइज पढ़ लीजिएगा। एंड आफ्टर दैट इसके अलावा जो आपका बचा है तो उसको आप यहाँ पर रिवीजन पर, जैसे आपने कोई रेडी कर चुके हैं रिवीजन, करंट अफेयर रेडी कर चुके हैं तो रिवीजन ये आप फॉलो करें। एंड प्रैक्टिस के रूप में जो आपके पास पीवाईक्यू है, लगभग 20 साल के पीवाईक्यू जरूर रेडी कर लीजिएगा। उसके बाद लगभग 50 लगभग टेस्ट सीरीज एक प्रकार से लगाया होगा या नहीं लगाया तो आप लगा लीजिएगा। या इसके अलावा 50 टेस्ट का मतलब है कि एक टेस्ट में 150 क्वेश्चन है, 7 से 8 हज़ार प्रश्नों का आप अभ्यास भी कर लीजिएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर जो एडवांस क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। तो ये दोनों सेशन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। हम भी आपके सामने प्रीलिम्स के लिए रिवीजन सेशन लेके आ रहे हैं, जहाँ पर जो कोर एरिया है प्रीलिम्स का वो शाम को रोज़ डेली सिक्स पी एम पर हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी अलग अलग सब्जेक्ट के आधार पर जो मेन कोर टॉपिक है उनसे हम लोग रिवीजन करते हैं। उसके बाद करंट अफेयर का एक साल का क्रैश कोर्स आपको मैं फ्री दे रहा हूँ, जहाँ पर एक साल के करंट अफेयर की घटनाओं को पूरा मूलभूत तरीके से हम टॉपिक वाइज पढ़ पाएंगे। तीसरा पॉइंट बनता है कि यहाँ पर पीवाईक्यू सेशन में आपके सामने यहाँ पर कर रहा हूँ, जो कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी सबका 20 साल के प्रश्नों का जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका अवलोकन भी हम कर रहे हैं। साथ में टेस्ट सीरीज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो तीन चीज़ें, यदि आपको लगता है कि प्रीलिम्स सब बहुत डेडलाइन है, चाहे PCS का हो चाहे आरओ का, देखो अब इस समय आपके पास रास्ता है कि पहले एक कंप्लीट टॉपिक कवर कर लिया जाए, उसमें से कोर ओवर पढ़ लिया जाए। इसके लिए आप एलबी लर्निंग एप्लीकेशन पर जा सकते हैं, आप, आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर जाएंगे जैसे ही तो यहाँ पर आप परचेस में जाएं, परचेस में जाने के बाद आपके पास PCS का प्री कम मेंस का बैच 2024 का अवेलेबल है, PCS प्री का भी ओनली अवेलेबल है, सी सेट और जीएस उसमें इंक्लूड है। आरओ का prelims pre pre cum mains का भी इन्वॉल्व है और साथ में आरओ का प्रीलिम्स का बैच अवेलेबल है। आप किसी भी बैच में ज्वाइन होकर अपने जो क्लासेज अवेलेबल हैं उनको देखकर अपनी जर्नी को रेडी कर सकते हैं। और अभी हाल ही में हम लोगों ने 10 टेस्ट एडवांस लेवल के स्टार्ट किए हैं, जहां पर बहुत सर्विस कोर्स में हम आपको दे रहे हैं। ओनली आपको यहां पर दो सौ रुपये में 10 टेस्ट मिल रहे हैं आरओ के प्रीलिम्स के लिए या PCS prelims के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। अभी इसमें दो ही टेस्ट हुए हैं, तीसरा टेस्ट 18 सितंबर को होगा। इसको ज्वाइन कर कर भी अपनी जर्नी को रेडी कर सकते हैं। तो दोस्तों इनको ज्वाइन कर कर अपनी जो गाथा है सफलता की लिखने का प्रयास करिएगा। एग्जाम UPPCS जो एग्जाम है, यूपीपीएससी जो एग्जाम है, लगातार बदलाव की ओर बढ़ रहा है। अब रणनीति क्या हो इसके लिए बहुत सबसे ज़रूरी है कि आपको सिंपल और साथ में कंप्रेहेंसिव स्ट्रेटजी आपको करनी पड़ेगी, तब आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। नहीं तो लगातार हो रही हैं सफलताओं को देखते हुए हताश होकर इस रास्ते को छोड़कर कुछ दूसरे रास्ते पर जाने का प्रयास कर पाएंगे बाद में अंत में। तो दोस्तों आ, हमारे इस परिवार जुड़ने के लिए नीचे टेलीग्राम का लिंक भी दिया गया है, वहाँ पर आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, साथ में एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। आज शाम को मैं आ रहा हूँ एक साढ़े नौ बजे के अराउंड लगभग आपको लेकर, जो बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा हम लोग करेंगे, ठीक है। All the best, love you all of you, bye bye, take care.